Hey guys, welcome back our channel. आज के इस वीडियो में हम लेके आए हैं instant glowing face pack. इसे बनाना बहुत ही आसान है, घर की चीज़ों से हम बनाएंगे। और अगर आप चाहते हैं कि इस दुर्गा पूजा, दिवाली और करवा चौथ में आपकी स्किन नेचुरली ग्लो करे, आप सबसे ज़्यादा सुंदर दिखे, तो इस फेस पैक को आप ज़रूर ट्राई करिएगा। इस फेस पैक को आप डेली बेसिस पे ज़रूर ट्राई करिए। अगर आप चाहते हैं कि आपकी स्किन बहुत ही अच्छी दिखे, सबसे अलग दिखे आप, तो इस फेस पैक को आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और इसे बनाना बहुत ही इजी है, पर हंड्रेड परसेंट आपकी स्किन ग्लो करेगी। आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हमें चाहिए ओट्स पाउडर। यहाँ पे दो चम्मच मैं ले रही हूँ ओट्स पाउडर। आप ओट्स को ले लें और ग्राइंडर में ग्राइंड करके उसका पाउडर बना लें। ओट्स हमारे स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है और ये स्किन को नरिश करता है, ग्लो देता है, स्मूथ बनाता है हमारी स्किन को। तो ये हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा है। आप ओट्स पाउडर बना लें। एक बाउल में दो चम्मच यहाँ पे ओट्स पाउडर लिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ आंबा हल्दी। आधा चम्मच मैंने यहाँ पे आंबा हल्दी लिया है। आपके पास ऑर्गेनिक हल्दी है कोई भी तो वो आप ले सकते हैं। अगर आपके पास गांठ वाली हल्दी है उसे ग्राइंड करके भी आप यूज़ कर सकते हैं, पर किचन वाली हल्दी ना यूज़ करें। कई बार क्या होता है उसमें कलर मिक्स कर देते हैं लोग। इस पैक फेस मास्क को बनाने के लिए मैं यहाँ पे कच्चा दूध यूज़ कर रही हूँ। आपको जितनी ज़रूरत हो उस हिसाब से आप इसमें कच्चा दूध ऐड करके फेस पैक को तैयार करेंगे हम। इन सारी चीज़ों को हमने अच्छे से आपस में मिक्स कर लिया है। ये फेस पैक आप चाहें तो हफ्ते में तीन से चार दिन भी यूज़ करें। और अच्छा रिज़ल्ट चाहिए, आपकी स्किन चाहते हैं आपके बहुत ही ज़्यादा ग्लो करे, आपके चेहरे पे पिंपल्स या ऐसे कोई भी दाग है तो वो चले जाएंगे, तो ये आप डेली बेसिस पे यूज़ करें। यहाँ पे मैंने ऐड किया था एक बड़े चम्मच शहद। मैंने यहाँ पे पतंजलि का यूज़ किया है, आप चाहे तो किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हो। अब इन सारी चीज़ों को हमने आपस में अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये हमारा फेस पैक तैयार हो गया है। आप इसे यूज़ करें पंद्रह से बीस मिनट, फिर उसके बाद आप इसे ठंडे पानी से धो लीजिए। ये फेस पैक बहुत ही अच्छा है। ये आ, मैंने खुद पे ट्राई किया है और इससे मुझे बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिला है। अगर आपको ये फेस पैक अच्छा लगे तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी हिट कर दीजिएगा। हमारे और भी अच्छे अच्छे वीडियोस आते रहेंगे।